हे गाइस तो गाइस इस वीडियो में हम देखने वाले हैं testing and debugging of our Solidity smart contracts ठीक है? तो हम इसमें टेस्ट करके देखेंगे और डिबग करके भी देखेंगे इसी वीडियो में। तो वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, ठीक है? तो काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं यार, अपने वी एस कोड में आ जाओ आप, है ना? और यहाँ पे जो नेटवर्क है ना, उसे अभी के लिए hardhat सेलेक्ट कर दो, क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरी टेस्टिंग जो हो बहुत फास्ट हो, इसीलिए हम लोकल ब्लॉकचेन का यूज़ करेंगे जो कि हमें hardhat देता है, प्रोवाइड करता है, ठीक है। अगर आप ganache का यूज़ कर रहे हो उसका भी आप कर सकते हो बिल्कुल, ठीक है। तो ये करने के बाद क्या करो आप, आप सबसे पहले अपने टेस्ट फोल्डर में आ जाओ, ठीक है। अगर आप नहीं बनाया तो बना लो, आप पाथ पाथ यहाँ से डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। पाथ में जिस भी फोल्डर में आपने टेस्टिंग करनी है उस फोल्डर का नाम दे देना है यहाँ पे, उसके अंदर सारी जावास्क्रिप्ट की फाइल रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास टेम्पलेट में पहले से बनी है एक सैम्पल टेस्ट डॉट जे एस नाम की फाइल, ठीक है। अगर आपकी नहीं बनी है कोई बात नहीं यार, मैं आपको सारा बताऊँगा, ठीक है, खुद से बना लेना, मैं आपको सारा बताऊंगा क्या चल रहा है इसके अंदर, ठीक है। उससे पहले मैं एक चीज़ आपको इंट्रोड्यूस करना चाहता हूँ जो कि है हमारा hardhat कंसोल, ठीक है। तो hardhat कंसोल काफ़ी काम की चीज़ है यार। तो मैं hardhat कंसोल में क्या करूँगा, कुछ आपको हमारे Ethers.js के फंक्शन बता दूंगा जो आप यूज़ करोगे अपने टेस्टिंग में, ठीक है। बाकी तो Ethers.js में भी काफ़ी कुछ है, उसके लिए भी वीडियो आएगा, कोई टेंशन नहीं है। बट अभी के लिए मैं कुछ फंक्शन बताऊंगा जो कि हम टेस्टिंग में यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो डिबगिंग हम बाद में देखेंगे कि smart contract की डिबगिंग कैसे करते हैं। अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, अभी के लिए मैं आपको टेस्टिंग दिखा रहा हूँ हमारी जावास्क्रिप्ट फाइल से, और उससे भी पहले आपको hardhat कंसोल में, ठीक है। तो आपको क्या करना है यार, आपको लिख देना है N P X hardhat console, आपको यहाँ पे लिख देना है। तो क्या होगा, इससे आपका hardhat कंसोल खुल जाएगा आपके टर्मिनल में, ठीक है। तो थोड़ा सा हम वेट करेंगे यार इसका खोलने का, ठीक है। और तो देखो यार मेरा जो है hardhat कंसोल खुल चुका है, है ना। अब क्या करते हैं यहाँ पे, अब मैं आपको सबसे पहले Ethers.js जो लाइब्रेरी हमारी, आपको खाली ईथर्स लिखना है यहाँ पे, ठीक है। तो ओ शिट, हाँ, तो ईथर्स जो लाइब्रेरी है आपको, ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो यार ये कमाल की लाइब्रेरी है, बहुत कमाल की, ठीक है। अगर आप web three dot J S use करते हो वो भी कर लो, hardhat में उसका भी सपोर्ट है, और Ethers.js तो hardhat में मैं ऑलवेज Ethers.js का यूज़ करता हूँ, कमाल की लाइब्रेरी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यार इसमें काफ़ी कुछ फंक्शन है, बहुत कुछ फंक्शन है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये सारे फंक्शन मैंने ईथर्स अपने hardhat कंसोल में लिखा, तो ये सारे फंक्शन मुझे यहाँ पे मिल गए जितने भी हैं उसमें ऑलमोस्ट, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले अगर मैं ethers डॉट गेट साइनर्स में क्लिक करूँ, ये फंक्शन है एक, ठीक है। और यहाँ पे मेरे को अवेट डालना पड़ेगा यार, अवेट। अब मैं जावास्क्रिप्ट की चीज़ें आपको समझाऊंगा नहीं, अवेट एसिंक अवेट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे देखो इसने मुझे सारे साइनर मेरे प्रोवाइड कर दिए हैं उनके एड्रेस के साथ, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे देखो अगर आप सिंगल करना, ये मैंने आपको कैसे करके दिखाया था। अगर मैं टर्मिनल में दूसरी जगह खोलूँ, मैं N P X hardhat accounts लिखूँ तो उसमें भी यार ये सारे अकाउंट आपको मिलेंगे, ठीक है। तो वही अकाउंट है इसमें भी, और हमने ये देख लिया। अब अगर मैं कुछ नई चीज़ आपको बताता हूँ, ठीक है, तो उससे पहले क्या करना होगा, आपने जो आपका smart contract है उनको कंपाइल करना होगा। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको कंपाइलेशन का प्रोसेस बताया था। प्रोसेस तो कुछ नहीं था, खाली आपको एक स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स फोल्डर के अंदर आपने अपने जितने smart contract आप कंपाइल करना चाहते हो उनको रख देना है और टर्मिनल में सिंपली चला देना है N P X hardhat compile आप चला दोगे तो आपके smart contract जितने हैं वो कंपाइल हो जाएंगे, ठीक है। तो आप चला लेना अगर नहीं किया आपने, मैं तो कर चुका हूँ और फिर से करके देख ही लेते हैं यार, है ना। तो नथिंग टू कंपाइल बता रहा है क्योंकि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। अगर आपने नहीं किया होगा आपका कंपाइल हो जाएगा ये, ठीक है। तो मैं इसको क्या करता हूँ यार, मैं इसको किल कर देता हूँ और जो ये है मेरा hardhat console उसमें मैंने ईथर्स पे बताया, ठीक है। साइनर हमने देखा। अब मैं कुछ और फंक्शन भी आपको बताने वाला हूँ जो कि है ethers dot get contract factory, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ethers dot get contract factory function यहाँ पे चलाऊँ और इसको भी I think मुझे वेट देना पड़ेगा क्योंकि A B I is not iterable, ठीक है। ओके, तो मैंने यहाँ यहाँ पे ना आपको नाम देना है यार कॉन्ट्रैक्ट का, ठीक है, जिस कॉन्ट्रैक्ट को आप गेट करना चाहते हो। तो यहाँ पे ग्रीटर नाम का कॉन्ट्रैक्ट जो है मेरा कंपाइल हो रखा है, ठीक है, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट देता है। तो उसके अंदर जितनी चीज़ें हैं ना इसने मेरे को देखो यहाँ पे दे दी है, इसके फंक्शन, इसके अंदर का बाइट कोड दे दिया है मुझे, और ठीक है await ether dot get contract factory. तो डिप्लॉय करने से पहले आप क्या करोगे, इसी फंक्शन का यूज़ करोगे डिप्लॉय करने से पहले भी। और अगर आप कॉल करना चाहते हो जो आर्टिफैक्ट्स के अंदर हमारा कॉन्ट्रैक्ट का बिल्ड वो रहता है, ठीक है, बाइट कोड और एबीआई इसमें रहता है कंपाइल होने के बाद, ठीक है। तो उसका डेटा यहाँ पे मिल गया है ना। अब यहाँ पे देखो टेस्टिंग में भी हम ये चीज़ें करने वाले हैं, हम गेट कॉन्ट्रैक्ट फैक्ट्री फंक्शन को कॉल करेंगे, वो हमारा कॉन्ट्रैक्ट हमें दे देगा, कॉन्ट्रैक्ट का नाम आपको पास कर देना है जो भी आपको चाहिए, ठीक है। उसके बाद डिप्लॉय करना का भी सेम प्रोसेस है। अगर मैं इसको एक कांस्टेंट में जो है, अगर मैं कॉन्स्ट लिख दूँ, कॉन्ट्रैक्ट इसको नाम देता हूँ मैं, ठीक है, कॉन्टैक्ट हो गया यार ये, तो क्या करता है यार इसको कैपिटल की जैसे वहाँ लिख रखा है, ठीक है, ग्रीटर कैपिटल ग्रीटर मैं इसे देता हूँ और मैं एंटर प्रेस करता हूँ अनडिफाइंड, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं लिखता हूँ यहाँ पे अवेट, इसको भी यार एक चीज़ के अंदर पास करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कॉन्स स्मॉल, स्मॉल में मैं ग्रीटर लिखूँगा इज इक्वल टू मैं अवेट लिखूँगा again ethers dot, no ethers नहीं यार, इस बार जो हमने इंस्टेंस जो इसका बुलाया है ना हमारे कॉन्ट्रैक्ट का ग्रीटर, इसको पास करना है आपने और डॉट यहाँ पे डिप्लॉय फंक्शन कॉल कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे कुछ आर्ग्यूमेंट पास करने पड़ेंगे, क्यों? क्योंकि जो मेरा कॉन्ट्रैक्ट है यार वो उसमें मेरा कंस्ट्रक्टर फंक्शन है और कंस्ट्रक्टर फंक्शन आपको डिप्लॉय करने से पहले आपको डिफाइन करने पड़ते हैं कि क्या रखना चाहते हो। इसमें मेरा ग्रीटिंग जो है कंस्ट्रक्टर फंक्शन ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ये smart contract भी देख लो अगर आपने नहीं देखा है देख लो इसे एक बार, ठीक है, एक नज़र डाल लो। इसमें कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, smart contract में क्या है बेसिकली, इसमें कंस्ट्रक्टर फंक्शन एक है हमारा जो कि ग्रीटिंग सेट कर रहा है, तो ये यूइंट अभी के लिए मैं हटा देता हूँ, ये मैंने खुद से पुट किया था, ठीक है। ठीक है, कंस्ट्रक्टर फंक्शन है हमारा। उसके बाद ग्रीट, जैसे ही आप ग्रीट फंक्शन कॉल करोगे ना, जो ग्रीटिंग हमने कंस्ट्रक्टर में सेट किया था ये हमें वो रिटर्न करा देगा जो कि स्ट्रिंग टाइप है हमारी। उसके बाद आप ग्रीटिंग चेंज भी कर सकते हो, सेट ग्रीटिंग फंक्शन से चेंज करो तो उसमें ग्रीटिंग वो सेट हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक बेसिक smart contract था और ये आपको पता होना चाहिए यार smart contract, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे मैं एक आर्ग्यूमेंट पास कर देता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करूँगा यार, हेलो करके hello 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 world, ठीक है। पहले मैं लिखता हूँ हेलो वेब टू, ठीक है, हाँ ये अच्छा है यार। अब यार ए, इसमें मेरे को अवेट पास किया मैंने, ठीक है, ये मेरा हो जाएगा। मैं एंटर प्रेस करूँगा तो ये मेरा डिप्लॉय हो गया। अब मैं अगर ग्रीटर जो मेरा डिप्लॉयड वाला इंस्टेंस है इसको मैं कॉल करूँ तो इसके अंदर की चीज़ें मुझे मिल गई है, ठीक है। चेन आईडी मुझे मिल गई है, बाइट कोड तो है ही, और एबीआई भी है इसके अंदर ही, और इसके अंदर और भी चीज़ें हैं, ठीक है, जैसे कि इसका एड्रेस भी आपको मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ पे देखो, मैंने स्मॉल ग्रीटर जो मैंने डिप्लॉय किया था, ठीक है, ग्रीटर डॉट मैं यहाँ पे पास करूँगा ग्रीटर डॉट एड्रेस, ठीक है, हाँ, तो ये देखो मुझे एड्रेस मिल गया कि कौन से एड्रेस में मेरा डिप्लॉय हुआ है ये वाला smart contract, तो ये इसने मुझे दे दिया है, ठीक है। तो इन चीज़ों का हम यूज़ करने वाले हैं और आप फंक्शन भी कॉल सकते हो, कॉल कर सकते हो। अगर मैं ग्री greeter dot greeting greet actually greet जो कि ये फंक्शन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जो हमारे smart contract में ग्रीट फंक्शन है, ठीक है। मैं इसको भी जूम कर लेता हूँ अगर आपको नहीं दिख रहा है, एक सेकंड, हाँ, तो ये देखो ग्रीट वाला फंक्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये ग्रीटिंग रिटर्न केयर करेगा जो कि हमने कंस्ट्रक्टर में इनिशियली सेट की थी। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ ग्रीट और इसको मुझे अवेट पास करना पड़ेगा यार इसमें भी, ठीक है, तो मैं अवेट ग्रीटर डॉट ग्रीट मैं यहाँ पे लिखूँ, ठीक है, और ये मेरा फंक्शन है इसलिए मैं फंक्शन की तरह इसे कॉल करूँगा और देखो मुझे हेलो वेब टू मिल गया जो मैंने कंस्ट्रक्टर फंक्शन में सेट किया था, ठीक है। अगर मैं अब चेंज करना चाहूँ ग्रीटिंग, ठीक है, मैं ग्रीटिंग यहाँ से चेंज करना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे Greeter dot set greeting function मैं कॉल कर दूंगा और यहाँ पे आपको जो पैरामीटर वो ले रहा है एज आर्ग्यूमेंट आपको यहाँ पे पास कर देना है। अब मैं करना क्या कर चाहूँगा यहाँ पे, मैं अब की बार हेलो web3 मैं सेट करना चाहूँगा ग्रीटिंग, ठीक है। तो इसमें भी मुझे अब वेट यहाँ पे पास करना पड़ेगा, मैं एंटर प्रेस करूँगा तो ये मेरा हो चुका है यार। देखो उसने मुझे ट्रांजैक्शन की डिटेल भी दी है कि डेटा क्या चेंज हुआ, ठीक है, किस चीज़ में हुआ, किसके थ्रू हुआ, ये मुझे दे दिया। अगर अब मैं अगेन मैं ग्रीटर डॉट ग्रीट अब की बार कॉल करूँ, ठीक है, तो यार मैं अवेट डालना भूल जा रहा हूँ बार बार। अब वेट अगर मैं ग्रीटर डॉट ग्रीट यहाँ पे अब की बार कॉल करूँ तो देखो मुझे क्या मिला, मुझे हेलो web3 मिला। तो बेसिकली ये हमारा पूरा smart contract की वर्किंग थी। और hardhat console आप ऐसे यूज़ करोगे यार, लाइन वाइज लाइन जो अपने smart contract को टेस्ट करने के लिए और काफ़ी कुछ करने के लिए, तो hardhat console भी कमाल की चीज़ है। अब कंसोल में मैं आपको ये फंक्शन समझा रहा था एक्चुअली, क्योंकि अगर मैं डायरेक्ट जावास्क्रिप्ट फाइल में समझाता आपको तो आप कंफ्यूज होता, ठीक है। तो कंसोल को हटाने के लिए क्या करना है, आपको कंट्रोल प्लस सी दबाना है, आपका कंसोल यहाँ से हट जाएगा। तो कंसोल की चीज़ें हम समझ गए हैं। hardhat console कैसे खोलना है आपको, N P X hardhat console लिख के आपका खुल जाएगा, ठीक है। वो तो आप समझ ले गए। अब क्या करना है हमें, अब मैं अभी के लिए टर्मिनल बंद कर देता हूँ और ग्रीटर डॉट एस ओ एल को भी मैं हटा देता हूँ। अब यहाँ पे आ जाओ आप टेस्ट नाम के फोल्डर में। अगर आपने नहीं बनाया तो बना लो टेस्ट नाम का फोल्डर। पाथ आपको क्या करना है, hardhat कॉन्फिग में सेट कर देना है। अगर टेस्ट, टेस्ट के आगे जो भी फोल्डर आप में सैम्पल टेस्ट, सैम्पल टेस्ट नहीं यार, कुछ भी आप रख सकते हो टेस्टिंग फाइल जावास्क्रिप्ट की, ठीक है, उनको आप पुट कर सकते हो। अब यार hardhat में हम यूज़ करते हैं टेस्टिंग के लिए चाई लाइब्रेरी का, ठीक है। टेस्टिंग बेसिकली मोका फ्रेमवर्क से होता है, लेकिन जो चाई लाइब्रेरी है हमारी वो हमारी असर्शन लाइब्रेरी है। असर्शन क्या होता है, कंडीशनल यार, ठीक है, कंडीशन चेक करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे मैं उस चीज़ को आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है यार आपको, आप दो तरीके से उसको यूज़ कर सकते हो। मैं दो चीज़ आपको दिखाता हूँ। एक, आप क्या करो, सबसे पहले चाई लाइब्रेरी इंपोर्ट करा लो। चाई लाइब्रेरी से क्या एक्सपेक्ट, और मैं चाहता हूँ आप असर्ट भी जो है बाय डिफ़ॉल्ट आपको एक्सपेक्ट मिलेगा, मैं चाहता हूँ आप असर्ट भी यहाँ से इंपोर्ट करा लो, ठीक है। और Ethers रिक्वायर hardhat से ईथर्स जो है उसको कॉल करा लो, ठीक है। तो ये यार ये इतनी जावास्क्रिप्ट का आपको आनी चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा नहीं, ठीक है। उसके अंदर देखो हमारे टेस्टिंग कैसे होती है। तो सबसे पहले यार अगर मैं इसको, इसको मैं कमेंट आउट कर दूँ अभी के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको डिस्क्राइब ब्लॉक जो है वो लिखनी है, ठीक है। अब डिस्क्राइब के अंदर आप कुछ भी लिख सकते हो। डिस्क्राइब के अंदर आप देखो टेस्टिंग आप ना पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली डिस्क्राइब के अंदर आप कॉन्ट्रैक्ट का नेम लिख दो जिसको आप टेस्ट कर रहे हो, ठीक है। आप कुछ और भी लिखोगे तो कोई एरर नहीं आएगा, वो बस जब हम कंसोल में चलाएंगे वो आपको पता लग जाएगा कि अभी कौन सी ब्लॉक जो है वो टेस्ट हो रही है। तो वो चीज़ आपको डिस्क्राइब में करनी है, ठीक है, इतना आप समझ गए।
अब इसको मैंने एसिंक फंक्शन दिया है, आप नॉर्मल फंक्शन भी दे सकते हो, ठीक है। और मैं एसिंक इसलिए दिया है, मैं आपको बताता हूँ अभी क्यों, ठीक है। आप ऐसे दे दो डिस्क्राइब ब्लॉक में। उसके बाद क्या करना है यार, उसके बाद देखो हम ग्रीटर जो हमारा smart contract है हम उसे टेस्ट कर रहे हैं, उसे मैंने डिस्क्राइब में दे दिया। आप और भी डिस्क्राइब इसमें कर सकते हो, ठीक है, ये एक ही है। अब उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हम अलग अलग चीज़ें टेस्ट करेंगे, तो उसके लिए मैं अलग अलग इट ब्लॉक बनाऊंगा, जो कि इट ब्लॉक है मेरे, ठीक है, इनको मैं अलग अलग बनाऊँगा बनाऊँगा, ठीक है। इतना आप समझ के, तो इट ब्लॉक आप एक में भी काम कर सकते हो, ठीक है। डिस्क्राइब के अंदर आपका इट ब्लॉक होना चाहिए, वो दो जगह, ठीक है। इसके अंदर आप कितने भी इट ब्लॉक रख सकते हो। अब यहाँ पे आप देखो चीज़ों के वाइज टेस्टिंग कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे लिखा है should return the new greeting once it is change, ठीक है। तो ये कह रहा है ग्रीटिंग जो हमने अभी hardhat कंसोल के थ्रू चेंज करके देखी थी, यहाँ पे आप अपने यार देखो जैसे कमेंट्स पास करते हैं ना हम हमारे कोड में कमेंट्स पास करते हैं, वैसे आप यहाँ पे करो ताकि कंसोल में आपको पता लग जाएगा कि कौन सा ब्लॉक अभी चल रहा है, ठीक है। उसके बाद इसको भी यार एसिंक फंक्शन दिया है, क्योंकि हम एसिंक अवेट अवेट का यूज़ कर रहे हैं तो एसिंक आपको देना पड़ेगा, ठीक है। बेसिकली सिंपल सा सिंटैक्स है। अब इट ब्लॉक भी आपने बना लिया अपनी, ऐसे ही आप इट ब्लॉक बना लेना। अब उसके अंदर देखो कुछ फंक्शन इसने चलाए हैं, ठीक है। मैं दोबारा टाइप करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि फंक्शन मैंने आपको अभी दिखाए थे, तो टाइम वेस्ट होगा उसमें, आप लोगों को समझ आना चाहिए, इंपॉर्टेंट ये है, ठीक है। तो यहाँ पे इसने एक कांस्टेंट बनाया, उसको ग्रीटर, जो कि हमने अभी hardhat कंसोल के थ्रू किया था, await ethers dot get contract factory. तो कॉन्ट्रैक्ट फैक्ट्री गेट करने के बाद इसने ये हमारा ग्रीटर जो है गेट कर लिया, ठीक है। तो इसने हमारा ग्रीटर वाला, तो यार आप जो solidity के फाइल का नाम है वो मत पास कर लेना, आप क्या करना जो कि आपका कॉन्ट्रैक्ट का नाम है वो आपको पास करना है गेट कॉन्ट्रैक्ट फैक्ट्री के अंदर, ठीक है। तो आपको उसका इंस्टेंस मिल जाएगा, ठीक है, इंस्टेंस नहीं आपको बेसिकली वो, वो मिल जाएगा, ठीक है, आपको solidity का फाइल मिल जाएगी। अब यहाँ के बाद क्या करना है, यहाँ से आपको फाइल तो मिल गई है, अब चाहते हो आप ये smart contract को करोगे डिप्लॉय, तो डिप्लॉय अभी के लिए हम क्या कर रहे हैं, hardhat की जो नोड है उसमें हम डिप्लॉय कर रहे हैं, जो कि लोकल है हमारी, ठीक है। हम टेस्ट नेटवर्क का भी अभी यूज़ नहीं कर रहे हैं, ठीक है। टेस्ट नेटवर्क भी चलो आज की इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा टेस्ट नेटवर्क में कैसे डिप्लॉय करेंगे। उससे पहले नहीं यार, डिप्लॉय का वीडियो अलग ही आएगा, ठीक है। <laughs> डिप्लॉय का वीडियो अलग ही आएगा। आज आप टेस्टिंग देख लो, आज लोकल ब्लॉकचेन यूज़ करते हैं, फिर जब डिप्लॉय करेंगे ना उसमें मैं आपको hardhat की लोकल ब्लॉकचेन में भी दिखाऊंगा डिप्लॉय करके, और आपको टेस्ट नेटवर्क में भी दिखाऊंगा, ठीक है, जहाँ की हमें ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर भी मिल जाती है। अभी के लिए क्या करो, अभी के लिए आपने देखो यहाँ पे ये कॉल करा दिया गेट कॉन्ट्रैक्ट फैक्ट्री से, आपने कॉन्ट्रैक्ट गेट कर लिया अपना, ठीक है। उसके बाद मैंने आप यार यहाँ पे नाम कुछ भी दे सकते हो वेरिएबल का, ठीक है, ज़रूरी नहीं आपने वही देना है, जो आपको बेटर लगे। तो यहाँ पे इसने स्मॉल ग्रीटर दे दिया है, ठीक है, और यहाँ पे अब वेट इसने चलाया। अब जो कॉन्ट्रैक्ट गेट किया था हमने इसके थ्रू, गेट कॉन्ट्रैक्ट फैक्ट्री के थ्रू, उसको यहाँ पे पास कर दिया ग्रीटर, ठीक है। उसके बाद डॉट डिप्लॉय एक फंक्शन है, ठीक है, ये फंक्शन है, ये आपको ध्यान में होना चाहिए यार, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं ईथर डॉट जे एस के अंदर तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये इतना तो आपको आना ही चाहिए। अभी के वीडियो में समझ जाओ, ठीक है, अभी की वीडियो में समझ जाओ ये छोटी चीज़ें ईथर्स डॉट जे एस के बारे में, बाकी डिटेल में मैं बताऊंगा आपको, ठीक है।
तो डिप्लॉय आपको यहाँ से ग्रीटर डॉट डिप्लॉय आपको चला लेना है। और अगर कंस्ट्रक्टर है आपके, अगर आपके smart contract में कंस्ट्रक्टर है तो आपको यहाँ पे आर्गूमेंट पास करने पड़ेंगे डिप्लॉय से पहले। तो मेरा ग्रीटर डॉट एस में हमारा कंस्ट्रक्टर है, ठीक है, यहाँ पे आपको पास करना पड़ेगा। लेकिन अगर कंस्ट्रक्टर नहीं है तो आप इसे ब्लैंक पास कर दो, हेलो वर्ल्ड कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है इसमें, ठीक है। जो मैंने वहाँ पे किया था, मैंने हेलो वेब टू लिखा था, यहाँ पे इसने हेलो वर्ल्ड लिख दिया इनिशियली ग्रीटिंग पास करने के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद यहाँ पे देखो ये वाला हमारी लाइन है अवेट ग्रीटर डॉट डिप्लॉयड। अब ये क्यों है यार, ये इसलिए है क्योंकि ये हमारा एसिंक्रोनस कॉल है। तो इसमें क्या होता है यार, इसमें ये टाइम लेगा डिप्लॉय करने में, ठीक है। तो ये डिप्लॉय करने में थोड़ा टाइम लेगा। अब मैं नहीं चाहता उसके आगे वाले लाइन है ना, क्योंकि इसमें हम डिप्लॉयड इंस्टेंस को यूज़ कर रहे हैं, तो मैं नहीं चाहता कि वो यार जब तक ये डिप्लॉय नहीं हुआ, जब तक ये फंक्शन डिप्लॉय नहीं हुआ तब तक ये कॉल हो जाए, क्योंकि इसमें हमें एरर आ जाएगा। तो इसलिए हम यहाँ पे यूज़ यूज़ कर रहे हैं अवेट ग्रीटर डॉट डिप्लॉयड। तो इसके कंप्लीट डिप्लॉयड होने तक का हम वेट कर रहे हैं, तब तक ये कोड आगे नहीं देखेगा, ठीक है। अब जब डिप्लॉय हो गया उसके बाद ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखो एक्सपेक्ट। अब ये किसकी चीज़ है, ये जावास्क्रिप्ट की है, लेकिन ये कौन दे रहा है हमें, ये दे रही है हमें शाई लाइब्रेरी, इसके जिसके थ्रू हम टेस्टिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी तक जो ये तीन लाइन आपने देखी ना, ये हमारी Ethers.js की थी सारी, ठीक है। अब यहाँ पे शाई लाइब्रेरी का काम है। अब देखो मैंने यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसने क्या किया, इसने हेलो वर्ल्ड नाम से ग्रीटिंग फंक्शन डाल दिया और कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय हो गया हमारा। अब हमारे कॉन्ट्रैक्ट में जो कोई ग्रीट होगा, ठीक है, जो यहाँ पे वेरिएबल है हमारा, मैं कॉन्ट्रैक्ट दिखाऊँ स्ट्रिंग प्राइवेट ग्रीटिंग, तो ये क्या है, इसमें आपको पता है हेलो वर्ल्ड सेट हो गया यहाँ से, है ना। तो अब टेस्टिंग हम ऐसे करते हैं, हम कंपेयर करते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया एक्सपेक्ट, ठीक है, एक्सपेक्ट हमारी शाई लाइब्रेरी हमें प्रोवाइड करी है ये फंक्शन। अब आपको लिखना है अवेट ग्रीटर डॉट ग्रीट। अब ग्रीटर जो आपका ये इंस्टेंस है, जब आपने डिप्लॉय कर दिया, उसके अंदर हमारे smart contract का फंक्शन है ग्रीट। अब ये फंक्शन क्या रिटर्न करेगा हमें, ये फंक्शन हमें एक स्ट्रिंग रिटर्न करेगा, और जो कि होगा जो हमने इनिशियली सेट किया है। इस केस में हमने इनिशियली सेट किया है क्या है, हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो ये वाला जो फंक्शन है वेट ग्रीटर डॉट ग्रीट, ये हमें हेलो वर्ल्ड रिटर्न करेगा, ठीक है। अगर इसने रिटर्न किया तो अब हम इस ब्लॉक में इसने ये रिटर्न कर दिया। अब हम क्या कर रहे हैं यार, हम चेक कर रहे हैं टू डॉट इक्वल। तो ये आपको, ठीक है, ये सिंटेक्स मैं आपको अभी ब्राउज़र में दिखाता हूँ, बहुत सारे हैं यार, बहुत सारे, खाली इक्वल नहीं। अगर मैं यहाँ पे टू डॉट क्या करूँ यार, मैं टू डॉट ही लिख दूँ, एक सेकेंड, ये क्या हो गया, मैं यहाँ पे टू डॉट लिखूँगा तो यहाँ पे, यहाँ पे देखो मुझे बहुत सारी चीज़ें मिल गई हैं, N N throw a above, above मतलब उससे बड़ा, ऑल, ठीक है, ऑलवेज, एन, एंड। अब मैं ये सारा एक एक करके आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि ये आप एक झटके में देख लोगे। वेबसाइट खोलो, चाई जे एस में जाओ और जो एक्सपेक्ट की सारी ए पी आईज़ हैं उसको चेक करो। तो बस यही सारी हैं यार, देखो कॉल काउंट काफ़ी कुछ है यार। अब इसमें एक है हमारा इक्वल, ठीक है, अब यहाँ पे देखो लेस देन और इक्वल, ठीक है, अगर कोई नंबर रिटर्न हो रहा है तो वो उससे लेस देन और इक्वल है या ग्रेटर देन और इक्वल है या इक्वल है उसके सिंपली, ठीक है। तो यहाँ पे ये हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमने तो हेलो वर्ल्ड पास किया है, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये जो रिटर्न करेगा हमें ग्रीटर डॉट ग्रीट फंक्शन, ये हमें हेलो वर्ल्ड रिटर्न करेगा। अगर इसने रिटर्न कर दिया हमें हेलो वर्ल्ड, तो ये हमारा जो टेस्ट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। अभी के लिए मैं नीचे वाली लाइनें कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है, और इतने को मैं टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो इतना आप समझ गए होंगे I hope यार, आपको समझ आना आ जाना चाहिए, मैं बहुत डिटेल में समझा रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे टेस्ट करने के लिए आपको क्या लिखना है, आपको लिखना है N P X hardhat test, ये आपको लिख देना है, ठीक है। N P X hardhat test अगर मैं लिखूँगा उसके बाद ये थोड़ा टाइम ले रहा है, चलो वेट कर लेंगे यार, हम क्या कर सकते हैं। अब देखो ये मेरा टेस्टिंग स्टार्ट कर दिया इसने, है ना। अब यहाँ पे कंपाइल किया इसने हमारे solidity फाइल को, और हाँ ये देखो अब यहाँ पे देखो कंसोल में हमारा कैसा आ रहा है ग्रीटर, जो कि हमने डिस्क्राइब किया है। तो ग्रीटर में आप देखो, ग्रीटर में आप बड़े कैटेगरी वाइज रख सकते हो, जैसे कि पूरा smart contract तो हमने ग्रीटर रख दिया। इट ब्लॉक में आप छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करो, जैसा कि हमारे smart contract के फंक्शन है उन्हें इट ब्लॉक में छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करो, ऐसे हम टेस्ट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो वन टेस्ट पासिंग, पासिंग क्यों दिखा रहा है यहाँ पे, क्योंकि जो हमने एक्सपेक्ट किया था वो हमारा ट्रू हो गया। अब wait greeter dot greet function ने हमें हेलो वर्ल्ड ही रिटर्न किया। लेकिन अगर देखो मैं छोटी सी चेंज भी करता हूँ, अगर मैं हेलो वर्ल्ड से ये लास्ट में एक्सक्लेमेटरी मार्क हटा दूँ और अब की बार मैं N P X run test चलाऊँ, ठीक है, अब की बार अगर मैं N P X run test चलाऊँ तो ये मेरा पास नहीं होगा, ये टेस्ट मेरा फेल हो जाएगा। तो बेसिकली टेस्टिंग इतनी ही सी थी यार, कुछ ज़्यादा बड़ी चीज़ थी नहीं टेस्टिंग। और छोटी मोटी चीज़ें हमने Ethers.js की भी देख ली, जैसे कि गेट कॉन्टैक्ट फैक्ट्री। देखो यार यहाँ पे देखो मुझे बता रहा है, ये मुझे एरर भी बता रहा है, ये फेल हो गया क्यों, क्योंकि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इससे हेलो वर्ल्ड, जबकि ये अ, असल में है हेलो वर्ल्ड और उसके आगे एक्सक्लेमेटरी मार्क भी है, तो ये हमारा टेस्ट फेल हो गया। अ, तो I hope आप लोग समझ गए होंगे इतना, ठीक है, इतना आपको समझ आ जाना चाहिए। अब मैं क्या करता हूँ, एक्सपेक्ट को वापस से ठीक कर देता हूँ, ये हमने सीख लिया। अब यार देखो एक चीज़ करते हैं, जो ये मेरा कोड है ना, इसको मैं कट करके इसको दूसरा it block generate करता हूँ। इसके लिए मैं जनरेट मतलब लिखता हूँ यार दूसरा it block, ताकि आपको समझ आ जाए कि कैसे करना है। तो मैं दूसरा it block लिखूँगा और मैं यहाँ पे लिखूँगा should assign new value to greeting, greeting variable, ठीक है। ये काफ़ी आसान था। इसके अंदर, इसके अंदर भी मैं एसिंक फंक्शन यहाँ पे दे दूंगा और it block मेरा बन गया है सक्सेसफुली, ठीक है। कितना आसान था it block बनाना। अब देखो यार मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, अब यहाँ पे मैं जो मैंने कट किया था उसको मैं पेस्ट कर लेता हूँ और इसको कमेंट आउट हटा लेता हूँ। अब यहाँ पे देखो क्या आ रहा है यार हमारा, इसमें हमें टेस्टिंग करने में एक दिक्कत यहाँ पे आएगी कि यहाँ पे मैं हर इट ब्लॉक में अगर डिप्लॉय नहीं नहीं करना चाहूँगा, अपने कॉन्ट्रैक्ट को मैं हर इट ब्लॉक में डिप्लॉय नहीं करना चाहूँगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा यार, इतने पोर्शन को जो डिप्लॉय वाला पोर्शन है, ठीक है, इसको मैं कट कर देता हूँ। तो यार मैंने यहाँ पे उतने कोड को कट किया, ठीक है, जो कि मैं बार बार रिपीट नहीं करना चाहूँगा। तो उसे क्या करेंगे हम, उसे यहाँ पे हम एक सबसे पहले आप एक वेरिएबल यहाँ पे असाइन कर दो। मैं यहाँ पे असाइन करता हूँ लेट, मैं कॉन्ट्रैक्ट इसको नाम देता हूँ, ठीक है, हाँ तो चलेगा मेरा। यहाँ पे मैं उस कोड को करूँगा पेस्ट, यहाँ पे नहीं सॉरी, इसको मैं वापस से कट करता हूँ। यहाँ पे मैं एक फंक्शन बनाऊँगा जिसका नाम होगा बिफोर ईच, ठीक है। तो बिफोर ईच क्या करेगा यार हमारा, बिफोर ईच हमारा जितने हमारे यहाँ पे फंक्शन चलेंगे ना उससे पहले ये रन हो जाएगा एसिंक, और हाँ तो यहाँ पे हो गया है मेरा, ठीक है। तो एसिंक फंक्शन इसे देना है और इसके अंदर मैं एक कोड पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। और उसके बाद क्या करूँगा मैं यहाँ पे जो हमारा डिप्लॉय होने के बाद जो हमारा ग्रीटर है उसे मैं कॉन्ट्रैक्ट जो इंस्टेंस है उसमें असाइन कर दूंगा, ठीक है। मैं लिखूँगा contract is equal to greeter, ठीक है। इतना हम लोगों ने कर दिया। उसके बाद क्या करेंगे यार, अब हम इट ब्लॉक जनरेट करेंगे, उससे पहले बार बार एक कोड रन होगा तो हमारे इट ब्लॉक भी क्लीन रहेंगे और हमें दोबारा दोबारा यार नए हर इट ब्लॉक में डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, डिप्लॉय करने की ज़रूरत नहीं है वापस से, ठीक है। आप इतना समझ गए। तो यार ये मेरा असाइन क्यों नहीं हुआ यहाँ पे, मैं देखता हूँ। Contract is equal to greeter हो जा। तो I think यार कहीं पे कुछ दिक्कत तो नहीं हो रही है, तो मैं इसको कुछ और नाम देता हूँ यार। मैं अगर इसको डेटा नाम दूँ और मैं यहाँ पे इसे डेटा पास करूँ तो I guess मेरा हो ही जाएगा यार। इसमें ये एक्चुअली जो थीम है वो यहाँ पे वाइट हो जाना चाहिए था, ये हुआ नहीं है, ठीक है। मैं देखता हूँ यार काम करेगा कि नहीं करेगा मेरा। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अब मैंने देखो उसमें डेटा में ये असाइन कर दिया है जो ग्रीटर वाली वैल्यू है हमारी। तो अब क्या करोगे आप, जहाँ पे ग्रीटर की जगह ना आप डेटा यहाँ पे पास कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोलेगा कि हेलो वर्ल्ड के इक्वल है, ठीक है, होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, हमारे smart contract में जो है solidity का, उसमें एक और फंक्शन है जो कि है सेट ग्रीटिंग का, और इसमें आपको एक आर्गूमेंट पास करना है जो कि होगा स्क्रीन इस स्ट्रिंग टाइप का, ठीक है। और जब आप इसको सेट कर दोगे नए उसको, तो जब आप वापस ग्रीट कॉल करोगे ना तो ग्रीटिंग आपको वाली दिखेगी जो आपने सेट की थी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यही चीज़ करता हूँ। तो यहाँ पे इसने हेलो मुंडो समथिंग लिखा है, होला होला स्पेनिश में लिखा है यार, लेकिन मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, मैं कुछ और लिख देता हूँ। मैं लिखता हूँ हेलो, ठीक है, web3 यहाँ पे लिख देते हैं, कुछ भी यार आप डाल सकते हो टेस्ट करने के लिए, ठीक है।
तो यहाँ पे मैंने हेलो web3 डाल दिया है। अब क्या होगा, इसमें भी मुझे ग्रेड ग्रीटर की जगह इसमें मुझे डेटा पास करना है, ठीक है। हाँ, तो डेटा मैंने पास कर दिया है। और यहाँ पे अब मैं करूँगा, यहाँ पे देखो यहाँ पे अवेट वापस से चल रहा है, क्योंकि देखो हम वापस से एसिंक अवेट का यूज़ कर रहे हैं। अब जब तक ये फंक्शन कंफर्म नहीं हुआ कि फंक्शन में डेटा चला गया है, तब तक हम चाहेंगे नहीं कि वापस से कोई नई लाइन शुरू हो जाए, तो हम चाहेंगे उसका वेट करना। तो यहाँ पे इतना आसान है, अवेट लिख के और set greeting T X dot wait कर लेंगे हम उतना, ठीक है, उतनी देर तक। और डिप्लॉयड का तो आपको पता है, जो इंस्टेंस है डॉट डिप्लॉयड, जब तक डिप्लॉय नहीं है अवेट है वहाँ पे यूज़ कर देना है, ठीक है। तो इतना हमारा हो चुका है। यहाँ पे भी हमने नया एक्सपेक्टेशन कर दी है। अब यहाँ पे देखो एक्सपेक्ट आपको बता दिया मैं, असर्ट भी बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। अब पहले इतना आप समझ लो, और मैं आप वापस से टर्मिनल अपना खोलूँ तो यहाँ पे हाँ हम एक ही छोड़ गए हैं यहाँ पे। अब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इसे हेलो होला मुंडो नहीं, हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं हेलो web3। अगर ये एक्सपेक्टेशन हमारी ट्रू हो जाए, जो कि हाँ ट्रू हो जाए, तो हमारा जो है सक्सेसफुली हो जाएगा, ठीक है, हमारा टेस्ट पास हो जाएगा। hardhat test मैं यहाँ पे चला दूंगा और थोड़ा सा हम वेट करेंगे। तो हमारा यार एक टेस्ट फेल हुआ है, ठीक है, एक टेस्ट फेल हुआ है, तो देखते हैं वो क्यों फेल हुआ है। तो should assign new value to the greeting variable, तो मैं देखता हूँ यार ये फेल क्यों है। हाँ तो फेल तो हमारा होना था यार, यहाँ पे हमने ग्रीटर दिया है। अब इसके लिए है ना, इस, इस ब्लॉक के, it block के लिए जो हम यहाँ पे वेरिएबल होंगे उसको यूज़ कर सकते हैं, हम बिफोर ईच के वेरिएबल यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे भी मुझे डेटा पास करना पड़ेगा, जो कि हमने अभी तक सब में किया था, बस इसमें छूट गया था। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, अगर मैं वापस से N P X hardhat test चलाऊँ तो हम थोड़ा वेट करेंगे यहाँ पे, है ना, और हो जा जल्दी, हो जा, हो जा यार। हाँ तो देखो मेरा पास हो गया, मेरे दोनों टेस्ट पास हो गए। लेकिन अगर एक्सपेक्टेशन हमारी फॉल्स होती, वो इसके इक्वल नहीं होता जो हम चाह रहे हैं, तो यहाँ पे टेस्ट फेल हो जाता, वो मैंने आपको करके दिखा दिया था। अब ठीक है, इतना आप समझ गए। अब बात कर लेते हैं कुछ चीज़ों की। सबसे पहले बात करते हैं जो एक्सपेक्ट मैंने आपको बताया था, इसके अंदर बहुत सारे फंक्शन हैं। जैसे हम इक्वल कर रहे हैं, आ, मैंने ग्रेटर देन इक्वल टू बताया और लेस देन इक्वल टू बताया। अब मैं क्या करता हूँ, ब्राउज़र पे जाके आपको सारे दिखाता हूँ। और यहाँ पे एक काम और कर लेते हैं, एक्सपेक्ट का तो आपने यहाँ पे देख लिया। अब इसकी जगह अगर मैं असर्ट यूज़ करना चाहूँ तो मैं कैसे करूँगा, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा, असर्ट भी आप यूज़ कर सकते हो, एक्सपेक्ट भी यूज़ कर सकते हो। तो असर्ट में ऐसा आता है, पहले आपको असर्ट लिखना है डॉट अब यहाँ पे आपको बहुत सारे फंक्शन मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे दिख रहे हैं equal, not equal, deep equal, strict equal, और अगर मैं खाली डॉट में छोड़ दूँ तो यहाँ पे देखो बहुत सारे फंक्शन है यार। इसको मैं वेबसाइट में जाके दिखाता हूँ आपको, जहाँ पे आपको सारे फंक्शन एक जगह मिल जाएंगे, आप वहाँ से समझ सकते हो कौन सा क्या काम करता है। अब मैं ये चीज़ तो आपको सिखाऊंगा नहीं, मैं चाहे लाइब्रेरी आपको अब सिखाऊंगा नहीं। देखो इज़ अबव मतलब उससे अबव, और इज़ एरे, और is at least, is at most, देखो इज़ बिलो, बहुत सारे यार, इज़ बुलियन, इज़ डिफाइंड, बहुत कुछ है। तो ये हमारी असर्शन लाइब्रेरी, इसीलिए हम कहते हैं चाय को। इसके अंदर सारे मिल जाएंगे आपको जो आप एक्सपेक्ट करना चाहो या असर्ट करना चाहो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डॉट अगर इक्वल को कॉल करूँ, असर्ट का कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे मुझे करना है अवेट डेटा डॉट ग्रीट मैं फंक्शन कॉल कर दूँ। अब कॉमा देखिए यहाँ पर आपको जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो वो आपको लिखना है, ठीक है। तो एक्सपेक्ट में क्या हो रहा था, आप पहले डाल रहे थे, पास कर रहे थे जहाँ से आपको डेटा मिलेगा, उसके बाद उसको बंद करके, ठीक है, बेसिकली उसको रैप करके डॉट फिर टू इक्वल या जो भी फंक्शन हो, अबव then less than जो भी हो यार, ठीक है, वो मैं आपको दिखाता हूँ अभी सारा एक साथ कहाँ मिलेगा आपको। ये करके आपको फिर एक्सपेक्टेशन जो अपनी पास करनी थी, लेकिन असर्ट में क्या होता है, आप सीधा यहाँ पे इसके अंदर कॉमा दे के पास कर लो दूसरा आर्ग्यूमेंट, वहाँ पे आपको अपनी एक्सपेक्टेशन पास करनी है। तो यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट क्या कर रहा हूँ इससे, इस वाले ब्लॉक में मैं वही करूँगा जो है हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होना कि हमने सेट ग्रीटिंग क्या कर ली थी, हेलो web3 कर ली थी। तो ये इस इट ब्लॉक के लिए यार, ठीक है। इसके लिए नया इंस्टेंस जनरेट होगा क्योंकि हमने बिफोर ईच सब में चलाया है, इसके लिए नया इंस्टेंस जनरेट होगा हमारे कॉन्ट्रैक्ट का, ठीक है। तो इतना आप समझ के, तो यहाँ पे मैंने ये एक्सपेक्ट किया, तो मैंने स्पेलिंग गलत ली है क्या, H E L L O होना था यार, डब्लू यहाँ पे हेलो वर्ल्ड, ठीक है। तो अगर मैं वापस से टेस्ट करूँ तो अभी भी मेरा टेस्ट पास हो जाएगा। तो मैं यार करके दिखाई देता हूँ आपको। तो मैं N P X N P X hardhat test करूँगा, तो थोड़ा हम वेट करेंगे, आपको दिख जाएगा कि हमारा टेस्ट पास है। हाँ तो देखो यार मेरा पास हो चुका है। अब ले जाता हूँ मैं आपको अपने ब्राउज़र में और दिखाता हूँ आपको असर्शन मतलब असर्ट की और एक्सपेक्ट की कितने फंक्शन है वो आपको एक साथ कहाँ मिलेंगे। तो यार आप अपने ब्राउज़र में आ जाओ, आप शाई जे एस लिख दो, चाई जे एस, ठीक है, जो भी आप बोलना चाहो यार, प्रोनाउंसिएशन है ना। तो चाय तो आपको पता होनी चाहिए क्या होती है, इंडियन है हम लोग। तो क्या करो यार, यहाँ पे एपीआई डॉक्यूमेंटेशन में जाओ और यहाँ पे असर्ट में आप पहले देखो, ठीक है। असर्ट में मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं फुल मेरे को कहीं रेफरेंस का मिलेगा क्या, हाँ तो यार ये देखो ना, असर्ट के अंदर जो भी हैं, असर्ट इज़ ओके इक्वल, यहाँ पे मुझे सब फंक्शन इसने मिल दे दिया है मुझे को। देखो यहाँ पे देखो असर्ट के फंक्शन हमने क्या यूज़ किया था, हमने यूज़ किया असर्ट और हमने इक्वल का यूज़ किया था। आप not equal का भी यूज़ कर सकते हो, आप स्ट्रिक्ट का भी यूज़ कर सकते हो, बहुत कुछ है यार यूज़ करने के लिए। हाँ तो इसको मैं फुल स्क्रीन कर देता हूँ क्योंकि अजीब सा आपको लग रहा हुआ है।
Is above, is at least, is below, at most, ये सब है हमारे असर्ट में। और अगर मैं एक्सपेक्ट की बात करूँ तो उसमें ये सारे आपको यहाँ पे फंक्शन मिल जाएंगे यार। देखो not deep on, मैं देखता हूँ यार यहाँ पे कुछ, हाँ देखो अबव और equal, below, most, within, instance of. तो आप जो भी आपको जहाँ पे टेस्ट की जहाँ पे ज़रूरत पड़े आपको असर्ट करने की या एक्सपेक्ट करने की, ठीक है, आप इनका यूज़ कर सकते हो। वो मैं आपको पूरा नहीं बताऊंगा क्योंकि यार वीडियो बेमतलब में लंबा हो जाएगा। ये बहुत आसान चीज़ है, अब हर एक फंक्शन थोड़ी मैं आपको दिखाऊंगा। आप वी एस कोड में भी असर्ट डॉट लिख दोगे तो आपको सारे फंक्शन वही दिखा देगा, आप वहाँ से समझ सकते हो, है ना। बस मेन काम क्या हमारा, हमारा smart contract जो है उनको टेस्ट करना। तो टेस्टिंग के लिए यही था और काफ़ी कमाल की चीज़ है यार, है ना। तो Hardhat यार इसीलिए मुझे बहुत पसंद है, काफ़ी सपोर्ट है इसमें और काफ़ी मज़ा भी आता है डेवलप करने में। तो जावास्क्रिप्ट फाइल से आपने कैसे करनी है वो मैंने आपको बता दी। अगर आप एक पर्टिकुलर जावास्क्रिप्ट फाइल करना चाहते हो टेस्ट, ठीक है, मान लो आप टेस्ट के अंदर आपकी बहुत सारी फाइलें हैं, लेकिन आप खाली एक पर्टिकुलर टेस्ट की करना चाहते हो, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप N P X hardhat test लिखोगे तो वो सारी फाइल कर देगा। लेकिन अगर आप एक करना चाहते हैं तो आपको लिखना है N P X hardhat test यहाँ पे लिखना है, उसके बाद उसका पाथ दे देना है। तो मैं चाहूँगा टेस्ट के अंदर जो मेरा सैम्पल टेस्ट डॉट जे एस है उसको तू टेस्ट कर, और उसको Hardhat करेगा टेस्ट और खाली उसकी टेस्टिंग मुझे पास कर देगा। तो ठीक है, आप कहीं और भी इन फाइलों को रख सकते हैं, आप अपने Hardhat config के पाथ में चेंज कर देना जहाँ पे रखी है, ताकि ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका पाथ टेस्ट के अंदर पड़े, ठीक है। तो यार ये काफ़ी आसान चीज़ें हैं, ये आप लोग समझ के होंगे। अब आते हैं मेन मुद्दे में। अब हमारी जो तीसरी चीज़ बची, ठीक है, हमने क्या क्या देखा अभी, हमने Hardhat console के थ्रू देखा, हमने ethers.js library जो हमारी उसके कुछ फंक्शन देखे जो आपको अभी के लिए जानने ज़रूरी थे टेस्टिंग के लिए। उसके बाद हमने टेस्ट देखे जावास्क्रिप्ट फाइल के थ्रू, हमने चाई लाइब्रेरी का यूज़ किया, असर्ट और एक्सपेक्ट का हमने चाई लाइब्रेरी का यूज़ किया, और मोका फ्रेमवर्क से देखो, मोका फ्रेमवर्क होता है जो टेस्टिंग के लिए यूज़ होता है, ये चाई जो हमारी है ये खाली असर्शन लाइब्रेरी है, ठीक है। तो ये भी हमने देखा। अब डिबगिंग का जो इम्पोर्टेंट है डिबगिंग, उसको हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आपने कहीं देखा होगा, आप यार डिबगिंग Hardhat किया है तो आप यहीं यूज़ करना, आप इसे कहीं और यूज़ मत कर देना, ठीक है, नहीं तो आपको एरर आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा, इंपोर्ट लिख दूंगा। आपको क्या इंपोर्ट करना है यहाँ पे, आपको जो है Hardhat के through hardhat slash console dot S O L आप लिख दोगे, ये आपको इंपोर्ट करना है। तो ये हमें Hardhat ने प्रोवाइड किया है यार। अब इससे आप क्या कर सकते हो, डिबग कैसे करोगे आप smart contract को, ठीक है। यहाँ पे जहाँ पे भी आपको डिबग करना है ना, उस फंक्शन के अंदर यहाँ पे आपको आप जावास्क्रिप्ट की तरह कंसोल डॉट लॉग लगा सकते हो, ठीक है। तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है। अब ऐसा आप बेसिकली solidity में कर नहीं सकते, ये हमें जावास्क्रिप्ट प्रोवाइड कर रहा है। तो इसके अंदर आप क्या क्या कर सकते हो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो क्या करना है आपको, अब मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग लगा रहा हूँ ग्रिड में, अ, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिख दूंगा it will रिटर्न, और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, परसेंट एस लगा, तो ठीक है, आप क्या करना है, परसेंट एस, ये आपको ध्यान रखना है। परसेंट एस क्या होगा, यहाँ पे आप जो वेरिएबल कॉमा देके दूसरे आर्गुमेंट में पास करोगे वो आपके परसेंट एस की जगह आएगा, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो यार, जैसे कि मैं यहाँ पे अगर लिखूँ, ठीक है, तो यार ग्रीट के लिए कोई मतलब नहीं बन रहा है टेस्ट करने का, क्योंकि ग्रीट वहाँ से हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, सेट ग्रीटिंग के लिए अपना टेस्ट करता हूँ, ठीक है। आप कंसोल डॉट लॉग किसी भी फंक्शन के अंदर लगा सकते हो, कितनी भी बार लगा सकते हो, ठीक है। मैं एक ही बार आपको करके दिखाऊंगा क्योंकि यार आप समझदार लोग हो, आप दोबारा इसको दूसरी जगह जहाँ पे यूज़ हो वहाँ पे लगा सकते हो अपने smart contract के हिसाब से। लेकिन जो फंडा है वो मैं आपको समझा रहा हूँ, वो ये है, कंसोल डॉट लॉग आपको लिखना है और बिना hardhat slash console dot S L को इम्पोर्ट किए बिना मत लिखना, एरर आ जाएगा। उसके बाद क्या करना है आपको, जहाँ पे आप वेरिएबल डालना चाहते हो अपने पूरी स्ट्रिंग में या कुछ भी हो वेरिएबल डालना चाहते हो, आपको परसेंट एस से यहाँ पे पुट कर देना है। अब मैं यहाँ पे अगर लिखूँ तो मैं क्या लिखता हूँ यार, यहाँ पे मैं लिखता हूँ द, यहाँ पे मैं लिखता हूँ the greeting will be changed from, तो फ्रॉम में मैं क्या पास करूँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा परसेंट एस में डालता हूँ, ठीक है, और टू में मैं वापस से परसेंट एस डालता हूँ। तो आप कितनी भी बार ये चीज़ डाल सकते हो, कितने भी वेरिएबल। तो मैं चाहता हूँ पहले जो ग्रीटिंग है ना वो मुझे दिखाई दे। तो पहले ग्रीटिंग क्या है हमारी, पहले ग्रीटिंग है हमारी जो स्ट्रिंग प्राइवेट ग्रीटिंग है, इसको मैं यहाँ पे पास कर दूंगा, ठीक है, इसको मैं कॉपी करके यहाँ पे डाल दूंगा। तो ये जो पहले मेरी ग्रीटिंग अभी तक सेट है वो मेरी दिखा देगा, और जो इस फंक्शन को चलाने के बाद सेट होगी जो कि हम पास करेंगे एज एन आर्ग्यूमेंट, जो कि अंडरस्कोर ग्रीटिंग, ये मैं इसके बाद पास कर दूंगा और आपको यहाँ पे सेमी कोलन दे के अपना ब्लॉक कंसोल डॉट लॉग बंद कर देना है, ठीक है। तो इतना था यार। अब ये डिबगिंग कमाल की चीज़ है यार, अगर आपको कहीं एरर आ रहा होगा ना, आप फंक्शन वाइज चेक कर सकते हो मेरा कहाँ पे एरर आ रहा होगा। डिबगिंग कमाल की चीज़ है, है ना, क्योंकि अगर आप हर सेकंड आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपको बहुत टाइम भी लग जाएगा, बहुत कुछ हो जाएगा। डिबगिंग इसीलिए होता है यार, ताकि आप लाइन वाइज लाइन चीज़ों को डिबग कर पाओ, देख पाओ कि कहाँ पे मेरा एरर आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करा दिया मैंने, ठीक है। अब मैं यहाँ पे अगर कॉल करूँ तो अब इसको चलाने के लिए क्या करना है, आपको वही लिखना है यार, N P X hardhat test आपको लिखना है, ठीक है। अभी क्या करेगा, अब जैसे ही ये फंक्शन कॉल होगा मेरी टेस्टिंग से फाइल से ना, तो यहाँ पे ये इसे कंसोल भी करा देगा मुझे। तो जहाँ पे मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा तो मैं सेट ग्रीटिंग कहाँ पे कॉल कर रहा हूँ, मैं इस इट ब्लॉक में कॉल कर रहा हूँ, तो ये मुझे वो चीज़ भी कंसोल करके दे देगा मुझे मेरे टर्मिनल में, ठीक है। तो देखते हैं, तो ग्रीटर जो है डिस्क्राइब ब्लॉक हमारी चली, ठीक है, ग्रीटर वाली डिस्क्राइब ब्लॉक चली और उसके बाद टेस्ट हमारे पास हुए। तो पहले इट ब्लॉक में देखो इसने मेरे को असर्ट करके पास कर दिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे मैंने कुछ कंसोल नहीं कराया। अगर मैं ग्रीटर डॉट एस में जाऊँ, अगर यहाँ पे मैं कुछ ग्रीट में भी कंसोल कराना चाहूँ कंसोल डॉट लॉग, तो वहाँ पे ये मेरा इसके पहले आ जाता है, ठीक है।
लेकिन मैंने क्या किया है, मैंने इसे सेट ग्रीटिंग में कॉल किया है, कंसोल डॉट लॉग मैंने यहाँ पे सेट किया। तो अब इसने देखो यार, दो दूसरा एक ब्लॉक है मेरा जहाँ पे मैं ग्रीटिंग फंक्शन कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। अब ग्रीटिंग फंक्शन कॉल होते ही मुझको इसने उस जो solidity में मैंने कंसोल कराने के लिए दिया है ना, वो भी पास कर दिया। अब यहाँ पे देखो क्या किया है, क्या हुआ यहाँ पे, the greeting will be changed from percent S, यानी कि टू हेलो हेलो वर्ल्ड जो कि था, ठीक है। वो तो यार ये मेरा कुछ एरर आ रहा है यार यहाँ पे, ये क्या है परसेंटेज, तो मैंने क्या गलती की है, मैंने मेरे ख्याल से कैपिटल में यहाँ पे दे दिया। हाँ तो कैपिटल नहीं देना यार, मेरे को स्मॉल यहाँ पे देना है, ठीक है। तो वेरिएबल की जगह आपका वो हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे करता हूँ, इसको मैं क्लियर करता हूँ और N P X hardhat अपना टेस्ट चलाता हूँ। अब फिर से थोड़ा वेट कर लेंगे यार, ठीक है। चीज़ें आप लोग समझ गए, डिबगिंग आप लोग समझ रहे होंगे, ठीक है, काफ़ी आसान चीज़ है। कंसोल डॉट लॉग आपको पता है कितनी, अगर आपने जावास्क्रिप्ट सीखी है आपको पता है, या पाइथन कुछ भी सीखी है, ठीक है, प्रिंट कराना कंसोल में कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है टेस्टिंग करने का, ठीक है। तो ये चीज़ आप डिबग कर सकते हो हमारे क्या solidity में यूजिंग hardhat. तो hardhat कमाल की चीज़ है। अब देखो, अब यहाँ पे मुझे इसने ढंग से दे दिया है, the greeting will be changed from hello world जो कि इनिशियली था टू हेलो web3। अब ये हम कैसे कर पाए कंसोल, हमारे hardhat के थ्रू, ठीक है। तो इसको ही डिबगिंग कहते हैं यार हम, ठीक है, हम क्या सभी। तो यहाँ पे आपको ऐसे कर देना, आप जितने भी परसेंटेज लगाओ उसका वेरिएबल आप वहाँ पे सेट कर सकते हो, आप डिबग कर सकते हो, टेस्ट कर सकते हो। तो ठीक है, आज का वीडियो काफ़ी कमाल का था यार ये वाला, और काफ़ी बड़ा भी हो चुका है, है ना, <laughs> बड़ा भी हो चुका है, लेकिन काफ़ी कुछ सीखने को भी तो आपको मिला। तो यहाँ पे हमने क्या चीज़ें, तीन चीज़ें हमने देखी, hardhat कंसोल देखा, hardhat कंसोल के साथ काम करो यार, आपको बहुत कुछ सीखोगे। Ethers.js में उसमें काम करो, या आ, बाकी भी आप देखना चाहो, जैसे कि हमने अभी टेस्ट किया था यूजिंग, हम फंक्शन उसमें कॉल कर सकते हैं अपने smart contract के, तो काफ़ी कुछ है यार उसमें, है ना। तो वो hardhat कंसोल का आप यूज़ करो, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। टेस्टिंग हमने देखी कि JavaScript file, plain JavaScript file में आप कैसे टेस्ट करोगे यूजिंग शाई लाइब्रेरी, ठीक है। और लास्ट में हमने देखी डिबगिंग। डिबगिंग क्या है हमारी, जो हमने hardhat ये वाली इंक्लूड की थी ना, इंपोर्ट कराई हमने अपने कॉन्ट्रैक्ट में hardhat slash console dot S L, और उसके बाद हम कंसोल डॉट लॉग करा पा रहे थे, ठीक है, चीज़ों को। तो यही था यार आज की वीडियो, कमाल की थी, बहुत कुछ सीखा होगा आपने अगर एंड तक देखा है, और देखा ही होगा। अगर आप डायरेक्टली एंड में आ गए हो तो आपने बहुत कुछ मिस कर दिया यार। देखो वीडियो शुरू से देखो, मज़ा आ जाएगा आपको। तो इस वीडियो में इतना ही guys, thank you for watching this video.